Assalam o alikum, welcome back to Wajeeha's Insight. कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। और रमज़ानुल मुबारक का महीना स्टार्ट हो चुका है और पाकिस्तान में आज दूसरा रोज़ा है। अच्छा, थोड़ी सी प्रिपरेशंस रमज़ान की रह गई थी और मेरी तरह आप में से भी किसी की रह गई हैं, तो ये Tips & Tricks उन लोगों के लिए है। तो मैंने चाँद रात को कबाब बनाए और मैं थोड़ा लेट हो गई थी कबाब बनाने में। देखिए, कबाब की रेसिपीज़ बहुत सारी यूट्यूब पे पड़ी हुई हैं, या आप जिस तरह से बनाते हैं उस रेसिपी को फॉलो करें। मैं सिर्फ यहाँ पे एक ट्रिक आपको ये दे रही हूँ कि इस तरह से एक छोटा कैप लिया है मैंने और एक बड़ा कैप लिया और उसके ऊपर मैंने किलिंग फिल को लगाया है और उसको फिल करके मैं सेम साइज़ के कबाब बनाऊँगी। अच्छा, ये ट्रिक जो है ना, ये उन टिड्डों के लिए है जो आपके टिड्डे हर वक्त टीवी, टैबलेट और लैपटॉप पे, यूट्यूब पे लगे रहते हैं। उनको लगाइए काम से और अपनी ज़िंदगी भी आसान करें। और बच्चे ये काम करते हुए मैं hundred and one percent guarantee दूँगी कि वो इसको फ़न समझ के करेंगे। उनको सिखाएं और अपनी ज़िंदगी में भी आसानी लाएं थोड़ी सी और उनको भी हेल्प करना सिखाएं। तो ये दो तरह के, एक मैंने बड़े साइज़ का कबाब का वो ढक्कन लिया, किसी भी बॉटल का आप ले सकते हैं, और एक मैंने छोटे साइज़ का लिया है। छोटे मैंने इसलिए बनाए कि क्योंकि मेरे बच्चों का साथ है तो रिस्क ज़ाया नहीं होना चाहिए, कभी वो बचा देते हैं, पूरा फिनिश नहीं कर पाते, या अगर ज़्यादा खाना है तो उन्हें दो टाइम पे एक, एक टाइम पे दो कबाब आप तल के दे सकते हैं, फ्राई करके दे सकते हैं। लेकिन बिल्कुल सेम साइज़ के कबाब और बेशक हाथ से भी बहुत जल्दी बन जाते हैं, लेकिन बच्चों को क्योंकि मुश्किल होती है बनाने में, तो बच्चों के साथ आप ये ट्रिक इस यूज़ कीजिए और फिर मुझे दीजिएगा दुआएं कि बच्चे कितना खुशी खुशी आपकी हेल्प करते हैं, वरना बच्चे ना बोरिंग लगता है उन्हें एक सा काम करना ना। ये देखेंगे, मैंने एक छोटा लिया था कैप और एक बड़ी बॉटल का कैप लिया था, तो छोटे छोटे तो इतने क्यूट बने थे। और ये सब मेरे दो बड़े टिड्डे हैं, उन्होंने बनाए हैं <laughs> यानी शहीर और नूरुल हुदा ने मेरी बहुत हेल्प की। उनको मैंने कहा चलो इस तरह बनाओ, और ये कंपटीशन हुआ कि कौन ज़्यादा बना सकता है। तो इस तरह मेरा भी काम हो गया, मेरे कबाब रेडी हो गए और उनका कंपटीशन हो गया, बच्चे भी खुश हो गए और मम्मा भी हैप्पी हो गई। तो इस ट्रिक को ज़रूर आजमाइएगा। अच्छा, मैंने क्या किया, एक ट्रे में लगाए, उसके बाद पार्चमेंट पेपर लगाया, बटर पेपर, अगर ये ना हो तो आप कोई भी शॉपर बीच में से कट करके वो लगाएं, और इसको देन फ्रीज़ कर दिया मैंने। फ्रीज़ करने के बाद उसको एक ज़िप लॉक बैग में भर दिया था। अच्छा, सेकंड ट्रिप टिक मैंने की थी, ये मैंने पहले रोज़े में की है। बेसन ले लिया था मैंने और इसके अंदर ऐड किया चावल का आटा, कुटी हुई लाल मिर्चें, नमक। अच्छा, जो चीज़ें मैं मसाले यूज़ करती हूँ मैं वो आपको बता रही हूँ। ये भुना और कुटा हुआ ज़ीरा है जो कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि किस तरह करना है। और ये धनिया है कुटा हुआ, ये पिसी हुई लाल मिर्चें हैं।
इसके अलावा अजवाइन मैं ज़रूर बेसन पकौड़ों में बनाती हूँ। ये मैंने पकौड़ों का बेसन लिया और इसको पहले छाना था, उसके बाद ये सारी चीज़ें इसमें ऐड की हैं और देन इसको मैं मिक्स करूँगी और मिक्स करने के बाद मैं एयर टाइट जार में भर के रख दूँगी। तो ये एक किलो बेसन है। ये एक किलो बेसन तकरीबन, क्योंकि मेरे यहाँ इतने पकौड़े नहीं खाए जाते तो ये मेरा तकरीबन पंद्रह दिन तो आराम से इजीली मैं यूज़ करूँगी। अच्छा, क्योंकि कराची का थोड़ा वेदर ऐसा है तो मैंने मिक्स करके इसको मैंने फ्रिज में रखे हैं, ठीक है। ये बॉटल्स कंटेनर में डाल के इसको फ्रिज में रख दिया है, आप चाहें तो बाहर भी रख सकते हैं। इसके अलावा ये वो मोज़रेला और चेडर चीज़ है जो कि मैंने कहा था बहुत इजीली बल्क में मैं लेती हूँ कराची में मेमन फाउंडेशन से। इस कटर को ग्रीस किया है और ग्रीस करके ये मैंने तकरीबन एक एक किलो के ये बार थे और इनको मैंने पाँच से दस मिनट में इस कटर पे श्रेड किया है और श्रेड करके इसमें ये मोज़रेला हाफ़ है और हाफ़ चेडर है और इसको मैंने फ्रीज़ कर दिया था। और देन अब मुझे जब भी यूज़ करनी होगी पाँच मिनट में इसको डीफ्रॉस्ट करके यूज़ कर लूँगी। यहाँ पे मैंने आलू बुखारे की चटनी और ग्रीन चटनी दोनों पीस कर और एक आलू बुखारे की चटनी बनाकर रेडी हो गई थी। समोसे मैंने रेडी कर लिए थे। अच्छा, ये सारे काम पहले रोज़े को और चांद रात को हुए हैं, थोड़ा लेट हो गई थी मैं, तो इसलिए आप लोगों के साथ शेयर करी हूँ कि अगर आप लोग भी लेट हो गए हैं तो कोई मसला नहीं है, आप अभी भी कर सकते हैं और फ्रीज़ कर सकते हैं इन चीज़ों को। रोल बना लिए, रोल बना के वो भी फ्रीज़ कर दिए। इनकी फिलिंग्स की रेसिपीज़ दो लाख रेसिपीज़ यूट्यूब पे पड़ी हुई हैं, कोई भी आपको जो अच्छी लगे आप फॉलो कर सकते हैं। अच्छा, फिर मेरा रह गया था अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको मैंने वॉश करके एक घंटे के लिए मैंने इसको ड्रेनर में रखा था क्योंकि मुझे इसमें एक कतरा भी पानी का नहीं चाहिए। और जब ये ड्रेन हो गया एक घंटे बाद तो इसमें दो चमचे ऑयल, दो चमचे सिरका, एक एक पाव अदरक लहसुन का मैं आपको हिसाब बता रही हूँ, और इसको मैंने फूड प्रोसेसर में ग्राइंड कर लिया है। अच्छा, ग्राइंड करने के बाद, अच्छा आप देख रहे हैं इसमें एक कतरा भी पानी नहीं है। मैं अगेन कहूँगी एक कतरा भी पानी ना हो। मैं थोड़ा सा इस फॉर्म में रखती हूँ, बिल्कुल बारीक नहीं, बारीक चॉप हो गया है ये, ठीक है। ग्राइंड हो गया, इसको बॉटल में भरा है और अब ये एक डेढ़, मेरा तो खैर एक महीने आराम से इजीली चलेगा, ये इससे ज़्यादा भी चल सकता है क्योंकि इसके अंदर सिरका है तो ये ख़राब नहीं होगा, ठीक। अच्छा जी, मुझसे काफ़ी सारे मेरे सब्सक्राइबर्स पूछ रहे थे कि आप ग्रीन्स यानी हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्चों को किस तरह सेव करती हैं। तो ये उनके लिए है कि हरी मिर्च तो मैंने, अच्छा देखें ग्रीन्स कभी भी आप सेव करेंगे तो उनको वॉश करके नहीं करते क्योंकि ये नाजुक सब्जियां होती हैं तो ये ख़राब हो जाती हैं। अच्छा पीछे आप देख रहे हैं माशाल्लाह इतनी सारी सब्ज़ी मेरे हस्बैंड ने ला के दी है मुझे चांद रात को और मैंने सबको समेट के रखा है। बस हरी मिर्चों के पीछे से डंठल निकाल लें और डंठल निकाल कर इसको एक एयर टाइट बैग में, जिप लॉक बैग में आप सेव कर सकते हैं या फिर एक एयर टाइट जार में रख दें कंटेनर में और इसको फ्रिज में करें। और यकीन जानिए फिफ्टीन डेज़ तो ये हरी मिर्चें कहीं भी कुछ भी नहीं होने वाला, जब तक ये ख़त्म होंगी जब तक ये बिल्कुल सेफली चलती रहेंगी।
इसी तरह मैंने लिया ये हरा धनिया और पुदीना, इनको बस मैंने खोल के इसमें जो कोई अगर ख़राब कोई पत्ते हों वो अलग कर दीजिए, कोई कचरा हो कुछ हो तो उसको बस आपको अलग निकालना है और उसको निकाल कर फिर मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह आप इसको एक कंटेनर में सेव करेंगे। अच्छा, ग्रीन्स को, हरा धनिया पुदीने को सेव करने का एक और तरीका है, वो भी मैं फ़ॉलो करती हूँ, वो भी बहुत अच्छा है, वो इंशाल्लाह किसी और वीडियो में आपसे शेयर करूँगी। इस तरह भी करने से आराम से हफ़्ता पंद्रह हफ़्ता भर तो आराम से ईज़िली हरा धनिया पुदीना चलता है। ये मैंने एक किचन टॉवल लिए और इसको बहुत प्यार से केयरफुली हैंडल करना है, बहुत प्यार से, गुस्सा नहीं करना है बिल्कुल भी। और उसमें फ़ोल्ड करके एक एयर टाइट कंटेनर में रख दिया। इसी तरह मैंने हरा धनिया लिया है, वो पुदीना लिया है और पुदीने को भी कोई ख़राब पत्ता था, कुछ कचरा था, उस सबको खोल के और फिर बहुत प्यार से इसको किचन टॉवल में सेट किया है। और ऊपर अच्छा एक टिप इसमें यह है कि आप एक छोटा स्पून लेंगे और छोटा स्पून इस डब्बे में रख देंगे, ठीक है, और इस डब्बे को कर देंगे बंद। अब ये इंशाअल्लाह जब तक ख़त्म होगा जब तक ये आपका बिल्कुल सेफ़ रहेगा, ठीक। अच्छा, ये एक डेढ़ या दो किलो के करीब टमाटर थे, जो कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था एक तरीका सेव करने का कि क्या कैसे कर सकते हैं। और ये मैं रखूँगी नीचे फ्रिज में। इनके मैंने हेड्स रिमूव करके वॉश किया है, वॉश करके ड्राई किए हैं और इसको मैं एयर टाइट कंटेनर में जितना मुझे यूज़ करना होगा, क्योंकि छोलों की चाट वगैरह में आपको पता है फ्रेश टमाटर यूज़ होते हैं, तो उधर मैं ये यूज़ करूँगी। अच्छा जी, कैसी लगी आपको ये वीडियो? ये तकरीबन तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह हो चुकी है। अपनी तैयारियां भी शेयर करें कमेंट में कि किस तरह करते हैं आप लोग। उम्मीद करूँगी वीडियो अच्छी लगी होगी। जब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखें। मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।